नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna और मैं हूं कृष्णानंद सिंह। आज बात करेंगे जो कि स्पष्ट रूप से स्क्रीन पे देख ही रहे हैं आप लोग, बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 से संबंधित बातें होगी। और इसमें स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि यह पटना दिनांक 18/6/2021 का पत्र है और इसका ज्ञापांक भी यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन इसमें जो महत्वपूर्ण बातें हैं, इस लेटर से हटके भी थोड़ी बात करनी है हमें। और आप लोगों को जानकारी होगी कि इसकी प्रथम पीटी परीक्षा 2017 में संपन्न की गई थी, 2017 में, और संभवतः यह दिसंबर का महीना था। किसी कारणवश, चाहे जो भी परेशानी हो, इसे कैंसिल कर दिया गया था। फिर पीटी परीक्षा 2019 में लिया गया था और उसका जो रिज़ल्ट था पीटी का, उसे देने के उपरांत 2020 में मेंस का एग्ज़ाम लिया गया और जब उसका भी रिज़ल्ट क्लियर हुआ तो जाकर के एक साल समय ही लग गया होगा, लगभग 2021 में इसका जो रिज़ल्ट आया मेंस का, वह समय था। तो लगभग इसमें कुल सीट की बात की जाए तो तेरह हज़ार के प्लस था सीट, और जिसमें उन सीटों में वन आरक्षी, राजस्व कर्मचारी, पंचायत सेवक, बाकी और भी क्लर्कियल सीट था। वन आरक्षी में शारीरिक दक्षता निर्धारित की गई थी, अर्थात उसमें जो फिजिकल होता है उससे संबंधित थी। राजस्व कर्मचारी में टंकन नहीं था और पंचायत सेवक में टंकन होगा या नहीं होगा, इसकी स्पष्ट जानकारी विभाग द्वारा अभी तक नहीं क्लियर कर पाई है। इसकी सही जानकारी आयोग को स्पष्ट रूप से दे देनी चाहिए और इसी के मुताबिक जो भी अभ्यर्थी हैं उसको तैयारी करनी होगी। बाकी का जो पोस्ट स्टेनोग्राफर पर था और उसके लिए यह निर्धारित किया गया था आंसू लिपि अर्थात शॉर्ट हैंड होना था, अन्य सभी सीट पे टंकन होना है। तो अब इसमें इस पत्र में जो महत्वपूर्ण बिंदु बिंदु अंकित किया गया है उस पे चर्चा करते हैं। यहाँ पे पहला बिंदु है, एक नंबर में देख सकते हैं कि टंकन जांच अंग्रेजी एवं हिंदी, यानी कि अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषा में, और वह कंप्यूटर पर ली जाएगी। तो इनमें पास अभ्यर्थी को निश्चित रूप से अंग्रेजी और हिंदी दोनों का टंकन कंप्यूटर के माध्यम से देना होगा।
और दूसरा पॉइंट है हिंदी टंकन जांच परीक्षा मंगल फॉन्ट। और यह जो मंगल फॉन्ट है कंप्यूटर की सबसे हिंदी की लोकप्रिय जो फॉन्ट होता है वह है, और इसी के सहायता से यह देवनागरी लिपि में होती है, संस्कृत हो चाहे उर्दू हो या तो फिर हिंदी हो, इसी फॉन्ट पे लिया जाता है। उसके बाद तीसरा पॉइंट्स है हिंदी टंकन जांच परीक्षा में अभ्यर्थी को तीस शब्द, यानी हिंदी के लिए है तीस शब्द प्रति मिनट की गति से तीन सौ शब्दों को दस मिनट में टंकित करना है, अर्थात लिखना है, टंकन करना है। उसके बाद अंग्रेजी के लिए यहाँ पे इंडिकेट किया गया है कि टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट, अंग्रेजी की भी यह अच्छी सुप्रसिद्ध फॉन्ट कहलाती है, और क्वेट्री कीबोर्ड लेआउट की सहायता से करनी है। उसके साथ साथ अब अंग्रेजी का जो निर्धारित किया गया है कि कितने समय में टंकन करनी है, तो उसमें यहाँ पे पांचवा कॉलम में स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है कि अंग्रेजी जांच परीक्षा 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्दों को टंकन करना है, अर्थात लिखना है। और उसके साथ साथ शॉर्ट हैंड की भी बात कर ली जाए, आँसू लेपन, आँसू लेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुतिलेख हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट, इसमें भी कुछ इंडिकेट है कि एक मिनट अतिरिक्त समय भी दिया जाएगा कि अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि पर लिखना आवश्यक होगा। शॉर्ट हैंड लेखांक के टंकन हेतु कुल 20 मिनट, उसके बाद दो मिनट अतिरिक्त समय टंकन प्रारंभ करने के पूर्व शुद्धि हेतु दिया जाएगा। और इसके साथ साथ यहाँ पे नीचे वेबसाइट भी दिया गया है, अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है, अर्थात कहा गया है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के website W W dot B S S C dot Bihar dot nic dot in का सतत अवलोकन करते रहना है। तो यदि अब इसका कंक्लूजन किया जाए इस पत्र का, इस पे कुछ मंथन किया जाए तो स्पष्ट यही परिलक्षित होता है कि यह 2014 से प्रारंभ की गई थी इसकी व्यवस्था इस परीक्षा की, और आज 2021 हो रहा है, तो इसमें कुल लगभग सात साल का समय अभी तक बीत चुका है। और इस पत्र से यह स्पष्ट अभी तक भी नहीं किया गया है कि इसकी परीक्षा, जो टंकन की परीक्षा कब होगी और कितना और समय लगेगा, इसकी कोई स्पष्टता नहीं है। और मेरे दृष्टिकोण से संभवतः यह जो टंकन की परीक्षा है 2021 तक में संपन्न हो जानी चाहिए, और जब यह परीक्षा संपन्न होगी तो कुछ समय और निश्चित रूप से लगेगा। तो अभी कुछ आशाएं जगी है अभ्यर्थियों में, लेकिन कहना मुश्किल है कि कब तक इसकी सारी प्रक्रियाएं पूरी की जा सकती है। Thanks for watching, good bye.